हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे algorithm की कि algorithm क्या होता है और data structure में इसका क्या रोल है और इसमें क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो today we will discuss algorithm, complexity, time and space का जो trade off होता है। ठीक है, तो देखिए आप हमें मालूम है कि algorithm क्या होता है। Algorithm सिंपली अगर हम लिखते हैं algorithm, आज का जो टॉपिक है complexity और Time space trade off का। ठीक है कि टाइम और स्पेस में हमें कहाँ trade off बैठाना पड़ता है। तो देखिए algorithm क्या होता है। An algorithm is a well defined list of steps for solving a particular problem. किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को, जैसे आप लोग फ्लो चार्ट डिस्कस कर चुके हैं और algorithm की भी वीडियोस हैं चैनल पे अवेलेबल, फिर भी आप समझ सकते हैं यहाँ पे कि किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने में जो लिस्ट ऑफ स्टेप्स हम फॉलो करते हैं उसके जो well defined list of steps होती है उसको algorithm बोलते हैं। एक जो मेजर पर्पस होता है एफिशिएंट algorithm को डेवलप करने का, वो प्रोसेसिंग ऑफ आवर डाटा। जब भी अपने डाटा को हम प्रोसेसिंग करते हैं, डाटा में हम किसी भी तरह का ऑपरेशन करते हैं डाटा के साथ, डाटा प्रोसेसिंग में क्या होता है कि अगर हम एफिशिएंट algorithm यूज़ करेंगे, अच्छी algorithm यूज़ करेंगे, तो उसमें क्या होगा, उसमें हमें रिजल्ट भी कम टाइम में मिलेगा और वो algorithm स्पेस भी कम की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसमें ये जो दो फीचर है किसी भी algorithm के लिए, टाइम और स्पेस, यही दो मेन फीचर होते हैं किसी algorithm की परफॉर्मेंस को इवेलुएट करने के लिए। The time and space are two major measures of the efficiency of an algorithm. ये ध्यान रखिएगा, जब भी हम algorithm की बात करेंगे तो algorithm की एफिशिएंसी दो चीज़ों पे ही डिपेंड होगी, देखी जाएगी। टाइम कितना ले रहा है रिजल्ट आने में, डिजायर्ड आउटपुट देने में, और कितनी स्पेस घेर रहा है, कितनी मेमोरी स्पेस की ज़रूरत पड़ रही है। इसमें एक चीज़ है ये complexity की, तो देखिए को-, कोई भी algorithm कितनी सिंपल है और कितनी कॉम्प्लेक्स है उसको एक डिफरेंट तरह से, क्योंकि जो complexity होती है किसी भी algorithm की, complexity वो दो ही चीज़ों पे डिपेंड करती है। ठीक है, एक तो रनिंग टाइम, algorithm कितना टाइम ले रही है डिजायर्ड रिजल्ट देने में, और दूसरा स्पेस। तो यही दो चीज़ मेन होती है जिससे algor-, रनिंग टाइम और स्पेस से algorithm की complexity मेजर की जाती है कि algorithm सिंपल है या कॉम्प्लेक्स है या बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है या बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। तो algorithm की complexity को एक डिफरेंट नोटेशन से रिप्रेजेंट किया जाता है, उसको बोलते हैं बिग ओ नोटेशन। उसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे, आज आपको आइडिया केवल दे रहे हैं। That is called big O notation. उसमें algorithm की complexity को जैसे O one, O N, O N square, इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, आज हम लोग रहते हैं यहीं पे। तो किसी भी algorithm की जो complexity है वो उसके रनिंग टाइम और स्पेस से डिपेंड करती है और मेजर की जाती है, ठीक है। और ये रनिंग टाइम और स्पेस ये आपको ये डिफाइन किया जाता है in terms of input size, कितना डाटा है हमारे पास जिसके लिए हम algorithm बना रहे हैं, ठीक। तो ये सारी चीज़ें जब हम complexity ऑफ algorithm वाली वीडियो बनाएंगे उसमें आपको डिस्कस करेंगे। आज हम लोग देखते हैं कि टाइम और स्पेस trade off, कैसे हम टाइम और स्पेस के बीच में एक trade off स्टेब्लिश करते हैं data structure के लिए। तो अब इसमें क्या होता है कि देखिए, each of our algorithm will involve a particular data structure. हर algorithm जो है वो पर्टिकुलर data structure के लिए लिखी जाती है, डेवलप की जाती है। Accordingly we may not always be able to use the most efficient algorithm since the choice of data structure depends on many things. तो चूंकि जो algorithm है वो data structure के लिए डेवलप की जाती है और कौन सा data structure हम फॉलो कर रहे हैं, ले रहे हैं, लिंक लिस्ट लिया है हमने कि ट्री लिया है कि हमने एरे लिया है, स्टैक लिया है, जो भी आपको जितने भी data structure बढ़ाए हुए हैं, ग्राफ लिया है, तो वो हमारे ऊपर डिपेंड नहीं करता है। The choice of data structure depends on many things including the type of data and the frequency with which various data operations are applied. तो डाट देखिए, अब इसमें रिलेशन समझिए, algorithm की जो एफिशिएंसी है, एफिशिएंसी ऑफ एन algorithm, वो किस पे डिपेंड कर रही है? वो data structure पे डिपेंड कर रही है। कौन सा data structure हम यूज कर रहे हैं और data structure हम कौन सा यूज कर रहे हैं वो डिपेंड कर रहा है किस पे, डिफरेंट चीजों पे, जैसे टाइप ऑफ डाटा पे, किस तरह का डाटा है हमारे पास और कौन सा, कौन से ऑपरेशन हम उसको उस पर परफॉर्म करने हैं, ठीक। यानी इन दोनों पे डिपेंड कर रहा है ये और इस पे डिपेंड कर रहा है ये। तो इससे क्या होता है कि sometimes the choice of data structure involves a time space trade off. तो जब इसका चॉइस इस पे डिपेंड कर रहा है और हमें एफिशिएंसी भी देखनी है, तो उसको बैलेंस करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें टाइम और स्पेस दोनों में एक बैलेंस बनाना पड़ता है, उसी को बोलते हैं time space trade off.
ठीक है। By increasing the amount of space for storing the data, one may be able to reduce the time needed. अगर हम स्पेस बढ़ा दें डाटा को स्टोर करने वाला, तो जो टाइम लग रहा है डेटा प्रोसेसिंग में वो हम कम कर सकते हैं। तो इसी को बोलते हैं टाइम और वाइसा वर्सा। अगर हम स्पेस बढ़ा दें तो टाइम कम कर सकते हैं, अगर हम टाइम बढ़ा दें तो कम स्पेस पे हम काम कर सकते हैं। तो एक हमें बैलेंस बना के चलना पड़ता है algorithm के लिए, एफिशिएंट algorithm के लिए। इसी को बोलते हैं time space trade off for an algorithm. ठीक है, अब जैसे इसी चीज़ को हम आपको दो एग्जाम्पल से समझाते हैं। मान लीजिए पहले हम पहली एग्जाम्पल हमने ऑपरेशन के लिए सर्चिंग, सर्चिंग ऑपरेशन क्या होता है हम लोग सब लोग पढ़ चुके हैं। अब मान लीजिए हमने कहा कि सपोज कीजिए वही एक मेंबरशिप फाइल जो हमने पिछले वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया था कि मेंबरशिप फाइल है in which each record contains among other data the name and the telephone number of its member. Suppose we are given the name of a member and we want to find his or her telephone number. अब मान लीजिए हमारे पास जो फाइल है उसमें किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के या किसी भी लाइब्रेरी के मेंबर्स का रिकॉर्ड है। अब हमें मेंबर्स का नाम दिया जाता है और हमें सर्च करना है उसका टेलीफोन नंबर। तो इस काम को करने का दो तरीका है। एक तो हम linear सर्च करें, linear search. Linear search में क्या होगा, search each record of the file one at a time until finding the given name and hence the corresponding telephone number. तो linear सर्च में क्या होगा, हम हर एक रिकॉर्ड से नेम टैली करके देखेंगे कि भाई जिस नंबर के लिए हम जिस जिस आदमी का हम नंबर ढूंढ रहे हैं फ़ोन नंबर, वो मैच टैली कर जाएगा तो हम उसका फ़ोन नंबर ले लेंगे। ठीक, इसमें क्या होगा कि first of all it is clear that the time required to execute the algorithm is proportional to the number of comparison. Also assuming that each name in the file is equally likely to be picked, it is intuitively clear that the average number of comparison for a file with n records is equal to n by 2. That is, the complexity of the linear search algorithm is given by, तो इस linear search algorithm की जो complexity आएगी Cn, वो आ जाएगी n by 2, where n is the number of records. ठीक, अब इसमें क्या होगा कि this algorithm would be impossible in practice if we were searching through a list consisting of thousands of names as in a telephone book. However, if the names are sorted alphabetically as in telephone books, then we can use an efficient algorithm called binary search. ठीक है, तो अब इस linear सर्च को अगर मान लीजिए हम ऐसे रिकॉर्ड में यूज़ कर रहे हैं जहाँ पे हजारों नंबर है, हजारों मेंबर के रिकॉर्ड है, तो एक एक रिकॉर्ड हम अगर मिलाना शुरू करेंगे और ढूंढना शुरू करेंगे तो क्या होगा कि ये लगभग इम्पॉसिबल हो जाएगा।
हालाँकि अगर नेम जो है उसके जो रिकॉर्ड है उसमें नेम अल्फ़ाबेटिकली अगर सॉर्टेड है तो उसको सर्च किया जा सकता है। तो इसीलिए हम एक एफिशिएंट algorithm यूज करते हैं, that is called binary search algorithm. ये सब आगे आएगा तो हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो बाइनरी सर्च में हम ये निकाल सकते हैं। एक तो example ये हो गया। अब बाइनरी सर्च में देखिए क्या होता है, आप linear सर्च में तो आपने देख लिया, दिस इज क्वाइट इम्पॉसिबल। अब आप आ जाइए बाइनरी सर्च में। बाइनरी सर्च इसमें क्या होगा कि compare the given name with the name in the middle of the list, this tells which half of the list contains name. ठीक, then compare name with the name in the middle of the correct half to determine which quarter of the list contains name. Continue the process until finding name is the list. तो इसमें बाइनरी सर्च जब हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि पूरी लिस्ट क्या होता है, हम दो पार्ट में देखते हैं कि हमारा रिक्वायर्ड नेम इधर है कि इधर है, इसके अंदर फिर दो पार्ट करते हैं, हमारा नेम इधर है कि इधर है, इसके अंदर फिर दो पार्ट करेंगे तो उससे क्या होगा कि हमारी प्रॉब्लम हम तोड़ते चले जाते हैं और सॉल्व हो जाती है। तो इसीलिए बाइनरी सर्च algorithm की जो complexity आती है वो आती है लॉग टू के बेस पे n, where n is the number of records. तो इसको अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब इससे फ़ायदा ये होता है, जैसे आप example लेके अगर आप देखेंगे तो मान लीजिए आपके पास पच्चीस हज़ार नाम है। इससे फ़ायदा ये होता है कि सपोज कीजिए आपके पास पच्चीस हज़ार नेम्स हैं, अब उसमें आपको रिक्वायर्ड नेम का फ़ोन नंबर निकालना है, तो linear सर्च से तो ये इम्पॉसिबल है कि आप पच्चीस सौ हज़ार नंबर को नेम को मिलाते चलेंगे। और आप इसी को अगर आप बाइनरी सर्च से करेंगे तो आप देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह स्टेप में, पंद्रह कंपेरिजन में, समझ रहे हैं, आपकी, आपका जो रिजायर्ड, जो रिक्वायर्ड डेटा है वो आपको मिल जाएगा। So this is the main advantage of efficient algorithm. तो ये डिपेंड करता है कि आपको एफिशिएंट algorithm यूज करनी है। अब इसमें क्या है कि although the binary search algorithm is a very efficient algorithm, it has some major drawback. अब क्या है कि बाइनरी सर्च algorithm जो है, अभी आपने देखा कि पच्चीस हज़ार नामों में से आपको एक नाम ढूंढना है तो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह कंपेरिजन में आपको वो नाम मिल जाएगा। लेकिन इसके जो ड्रॉबैक्स हैं वो भी आप समझ लीजिए, इसीलिए डिफरेंट तरह की algorithm डेवलप की गई ना। इसके ड्रॉबैक्स क्या है कि Specifically, the algorithm assumes that one has direct access to the middle name in the list or a sublist. तो इसमें ये सबसे बड़ी बात दिक्कत क्या है कि हमें मालूम है कि साहब अगर ये लिस्ट है तो इसके मिडिल नेम पे हम डायरेक्ट पहुंच सकते हैं। This means that the list must be stored in some type of array. Unfortunately, inserting an element in an array requires elements to be moved down the list and deleting an element from an array requires elements to be moved up the list. तो ये काम आप तभी कर सकते हैं जब लिस्ट जो है एरे में स्टोर हो, और एरे में जब भी आप कोई नया डाटा इंक्लूड करेंगे या डिलीट करेंगे तो उसकी पोजीशन शिफ्ट हो जाएगी। The telephone company solves the above problem by printing a new directory every year while keeping a separate temporary file for new telephone customer. तो इस प्रॉब्लम दूर करने के लिए जो टेलीफोन डायरेक्टरीज बनती है, इसीलिए उनका जो पुराने कस्टमर चले गए उनको रिमूव कर दिया जाता है, जो नए ऐड होने वाले हैं, जो नए ऐड हो गए उनको उसमें ऐड कर दिया जाता है। उसके बावजूद जो कस्टमर अभी ऐड होने हैं उनको एक सेपरेट टेम्पररी फाइल में रखा जाता है। यानी कि telephone company updates its file every year, इसलिए टेलीफोन डायरेक्टरी जो है हर साल अपडेट होती है। हालांकि on the other hand a bank may want to insert a new customer in its file almost instantaneously. अब बैंक क्या करता है भाई, बैंक में आज आप गए खाता खुलवाने, कल आप आपका डेटाबेस जो है बैंक में ऐड हो जाना चाहिए। तो अकॉर्डिंगली ये linearly sorted list may not be the best data structure for a bank. तो इसलिए लीनियरली सॉर्टेड लिस्ट जो है वो बैंक के लिए सुटेबल नहीं है। तो इस तरह से आपने देखा कि एफिशिएंट algorithm के लिए आपको टाइम और स्पेस में एक बीच का बैलेंस या trade off बना के चलना होगा। चलिए अभी आप इसको ये बेसिक मैंने समझा दिया। अभी टाइम और स्पेस का trade off जो है एक example लेके मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में और अच्छे ढंग से एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। तो I hope कि यहाँ तक का आपको क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट्स या कन्फ्यूज़न है तो कमेंट लाइन में कमेंट करिए, लिखिए उसको। और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.